नमस्ते फ्रेंड्स कैसे हैं आप उमीद है आप अच्छे होंगे गर पे रहकर अपना ख्याल रख रहे होंगे और आज मैं बच्चों के लिए कैसी रेसेपी लेके आई हूँ जो कि उन्हें बहुती पसंद है और बच्चों को तो आपको पता ही हर दिन चटपटा खाने का मन करता है और वो आर्च से लाके दे ने सकते क्योंकि लोगडाउन चल रहा है आज मैं बच्चों के लिए की रेसेपी लेके आई हूँ तो चले बनाते हूँ कुरक्रे बनाने के लिए हम एक पेल लेंगे इसको नीचे रखके ही पेस्ट बनाएंगे फ्रेंट्स मेजरिंग के लिए आप कोई भी कटोरी या कप ले सकते हो तो मैं यहाँ पर कटोरी से मेजर कर रही हूं एक कटोरी पीसा हुआ चावल काटा लेना है अगर आपके पास चावल काटा नहीं है तो आप मिक्सर से ग्राइंड कर लेना और चावल आप किसी भी ब्रांगे ले सकते हो टेस्ट के लिए आदा कटोरी बेसन डाल देते हैं, बाइडिंग के लिए एक चमच मेदा डाल देते हैं, पुरक्रे क्रिस्पी और कंची बने इसके लिए हम एक चमच सुजीक मिला देते हैं इसके अंदर, वन सोट तीस किस्पून आपको बेकिंग सोडा मिलाना है, दो चु अब हम इस आटे को मिल्स करके पानी से एक स्मूथ सा पैस्ट बना लेते हैं, पानी को आपको धीरे-दीरे मिक्स करना है, ताकि हमें पता चलता रहे हमारा पैस्ट सही बन रहा है या नहीं, और फ्रेंस आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें लंस ना आएं, ये जूर डल् ये और मिक्स कर देते हैं, पुर्क्रे बनाने के लिए हमें इस पैस्ट की इस तरह की कंसिस्टेंसी रखनी है, इस तरह का रखना है अब हम गेस ओन करके इसको पर रख देते हैं और फ्रेंस आपको इसको लगाता चलाते रहना है, ताकि इसमें लंस ना रहें, अगर ये ड बनाने जैसा हो जाएगा, ये देखिए फ्रेंस हमारे कुक्रे काटा इसा हो चुका है, आपको गेस की फ्लेम को अग्दम से लोग करके और इसे चार-पांच मिनिट के लिए डख के छोड़ देना है, ताकि ये और अच्छी तरह से पत जाए, और बीच में आप इसे एक ब प्रेडी है ये हमारे कुक्रे बनाने के लिए अब हम गेस की फ्लेम को बंद करके और इसे रूम टेंपरेचर तक आने तक इसको ऐसे ही ढख देते हैं, ये लिजी फ्रेंस हमारा बेस्ट रूम टेंपरेचर पर आ चुका है, अब हम इस थाली के अंदर इसे प्रांसर कर ले आए ना, फ्रेंस इसके बाद हम खाली में ट्रांसर करके, पेस्ट को तो छाली में ट्रांसर करके इसे एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेते हैं, अगर इसके अंगर कोई थोड़ी बहुत जल्या रह गई हो, तो उसे हम मिक्स करके इसे अच्छी तरह से आटे को लजिला बना यह देखिए फ्रेंडस हमारे कुल्प्रे का पेश्ट इ Bry अब हम eth लगा कर यह और फोड़ा ने करके थोड़ा साने रिंख करके यह से इस तरए और ऑब श सब्सक्राइस तरह के इस यह कुल्क्रे बनाने के लिए फ्रेंड आप बच्चों के भी हल्प ले सकते हो उन्हें खिल्खिल में बनाना बहुत लगा और अच्छा लगीगा और आप इस परीके से हाथ से बना बना करके ऐसे रख लिजे फिर हम इसे प्राइब ये लिए जी फ्रेंट्स जो मेजर करके हमने इस सामान लिया था ना उसके तीन प्लेट बनी ही हमारे कुरक्रे की और अब हम कळ गरम कर लेते हैं और फिर इसको फ्राइ कर लेते हैं यह हमारा ओल गरम हो चुका है अब हम इसके अंदर कुरकरे फ्राई कर लेते हैं ये इसकी फ्लेम को आपको फ्रेंड से मीडियम रखना है ताकि ये अंदर से भी क्रिस्पी बन जाए लिजिए फ्रेंड हमारे कुरकरे फ्राई हो चुके हैं और इनको हलका ब्राउन करना है आपको ज्यादा ज्यादा नहीं कलना है फ्रेंड सिल्को और अब हम इसे निकाल लेते हैं ये देखिए कितने क्रंची बने हैं हमारे कुरकरे ये लिजिए फ्रेंड मैंने सारे कुरकरे फ्राई कर ली है ये देखे कि क्रंची बने हैं, अब हम इसके अंदर मसाले मिस कर लेते हैं आदा चम्मच लाल मिट पाउडर स्वाद अनुसार आप नमक डाल दीजी, क्यांकि नमक हमने पेस्ट में भी डाला था तो थोड़ा सा ध्यान रखना फैंस देख एक चम्मच चाट मसाला मिस कर दीजी इसके अंदर अब आप इसको ऐसे मिला लीजी अगर आपको ज़्यादा इस बास से खाना पसंद हो तो आप इसमें लाल मिर्च और मिला लेना अगर आपके पास टमाटर का पाफडर हो तो आप उसे भी डाल लेना तो फ्रेंस आपको मेरी कुरकरे बनाने की रेसेपी कैसी लगी अगर आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को शेर एंड लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना कर दो